सो हेलो एवरीवन, तो इस चैनल पे CISF FIRE के भी काफ़ी सारे स्टूडेंट्स हैं जो अपना फिजिकल या तो अभी दे चुके हैं फिर आगे देंगे, तो उनके मैं डाउट्स पढ़ता रहता हूँ कमेंट सेक्शन में। बहुत सारे डाउट्स हैं कि एग्ज़ाम डेट क्या होगा, कितना स्टूडेंट्स एग्ज़ाम में बैठेगा, कितना हमारा कंपटीशन रहेगा और एग्ज़ाम में कैसे हमें पास करना होगा, उसकी स्ट्रैटेजी बताइए कुछ। तो बाकी सारे जो डाउट्स हैं वो इस वीडियो में आपके क्लियर करने वाला हूँ और ऐसे नहीं, with exact data figure number के साथ क्लियर करने वाला हूँ और विद ऑथेंटिसिटी। अभी तो उनके यूनिट में जितने रिपोर्टिंग हो रही, कितने पास हो रहे हैं, कितना वहाँ पे वैकेंसीज, वो सारी चीज़ों के माध्यम से मैं आपको चीज़ें बताने वाला हूँ। और मोर और लेस ये सारी चीज़ें जो है ऑलमोस्ट सभी यूनिट्स में सेम ही रहती है, तो उस बेसिस में आपको बताने वाला हूँ कितना क्या कॉम्पिटिशन रहेगा, ठीक। और जिनका भी आगे फिजिकल है उनको कैसे प्रिपेयर करना है और जिनका एग्जामिनेशन यानी फिजिकल निकल चुका है तो अब एग्जाम के लिए कैसे प्रिपेयर करना है उस पर भी डिस्कशन करेंगे। लेकिन सबसे पहले इस बात पे डिस्कशन कर लेते हैं कि पेपर में कितने लड़के बैठेंगे और ये आपका एग्ज़ाम कब होगा ये, ठीक। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि जैसे जिस एक यूनिट की बात कर लेते हैं तो एक यूनिट में तकरीबन 600 स्टूडेंट्स को बुलाया जाता है। कितने को? 600 को बुलाया जाता है। लेकिन जाते कितने हैं? जाते तकरीबन आप ये मान सकते हो या फिर रिपोर्टिंग होती है 250, और ये जो नंबर है ये 250 से यूजुअली कम ही रहता है, ज़्यादा नहीं होता है। जैसे कि 240, 230, 220, ऐसे दो सौ तीस जो है एवरेज रिपोर्टिंग रहती है, बट फिर भी मैं हायर नंबर लेके चल रहा हूँ 250, ये इतना रिपोर्टिंग रहता है यूजुअली। 250 में से अब सबसे पहले यहाँ पे आपका होता हुआ होगा, जिन लोगों ने दिया उन लोगों को पता होगा कि हाइट का मेजरमेंट होता है। हाइट का मेजरमेंट आपका दो बार होता है, एक तो रनिंग से पहले और दूसरा रनिंग के बाद। हाइट, वेट वो सब रनिंग के बाद होता है आपका चेस्ट वगैरह। तो हाइट में ही तकरीबन 40 से 50 स्टूडेंट्स यहाँ पे छट जाते हैं, तो इन टोटल आप ये मान लो कि 200 स्टूडेंट्स बचे। अब इन 200 में हुई रनिंग, जब ये रनिंग हुई 5 किलोमीटर्स की तो उसमें भी तक काफ़ी सारे स्टूडेंट्स यहाँ पे एलिमिनेट हो जाते हैं और अराउंड 50 स्टूडेंट्स आप ये मान लो कि एलिमिनेट हो जाते हैं रनिंग में ही। और यहाँ पे तो कई जैसे कि ये औरैया वाली यूनिट है आपकी जो गैल पाता वाली है, वहाँ पे तो दो स्टूडेंट्स की अनफॉर्चुनेटली डेथ हो गई थी एक दिन। तो इतना भी आसान नहीं था चीज़ें, ठीक है, जितना लगा था स्टूडेंट्स को। तो तकरीबन यहाँ पे मान लें कि 150 स्टूडेंट्स यहाँ पे बचे आफ्टर रनिंग। इसके बाद आपका फिर होगा हाइट, चेस्ट, वेट इस मेजरमेंट। अब हाइट में तो कोई क्यों ही निकलेगा, हाइट में तो निकलने का वही नहीं, because पहले ही हाइट में छट चुके हैं। अब यहाँ पे जो मेजर मेजर निकलते हैं वो निकलते हैं चेस्ट में, और चेस्ट में निकलने के बाद उसमें भी 20-30 के अराउंड ऐसे ही, या फिर कई बार 40 ऐसे निकल गए, ठीक है। यानी कि इन टोटल इन टोटल मैं फाइनल बता रहा हूँ कि फाइनल ये सारा प्रोसेस होने के बाद कितने बचते हैं, 100 से ज़्यादा नहीं बचते हैं। 100 से मैं मैक्सिमम बता रहा हूँ, 100 से मैक्सिमम जो मतलब नॉर्मल एवरेज 80 से 85 स्टूडेंट बचता है फाइनल में। यानी कि सारा पूरा process running, height, weight, chest, ये सारा मेजर होने के बाद तकरीबन 80 से 90 स्टूडेंट ये बचता है। इससे ज़्यादा 100 से तो ऊपर कभी बचा ही नहीं है, ठीक है। ये एक यूनिट का बता रहा हूँ और ऑलमोस्ट सभी यूनिट्स में इतना ही है।
और जिस यूनिट की मैं बात कर रहा हूँ जहाँ पर मतलब एक स्टेट का है पूरा, और उस स्टेट में चालीस वैकेंसी है, ठीक है, चालीस वैकेंसी है। और जिस हिसाब से मैंने कैलकुलेट किया था ना इस यूनिट का कि भाई इतने पास हो रहे हैं तो इतने दिन फिजिकल चलेगा, because आपका जो फिजिकल है तकरीबन दस अक्टूबर तक चलेगा। हो सकता है किसी यूनिट में जल्दी ख़त्म हो जाए, थोड़ा सा पाँच पाँच दिन पहले, मैक्सिमम बता रहा हूँ कि दस अक्टूबर तक आपके ये फिजिकल चलने वाले हैं। और जो मैंने यहाँ पे कैलकुलेट किया था फिगर 2300 के अराउंड ये मैंने कैलकुलेट किया था कि भाई अगर एक दिन में इतने पास हो रहे हैं तो पूरा मिला के 2300 या फिर 2500 मैक्सिमम यहाँ पे पास होंगे। वैकेंसी कितनी है जिस यूनिट में, मतलब जिस स्टेट की मैं बात कर रहा हूँ वहाँ पे 40 वैकेंसी है, ठीक है। मैं आपको हिंट देता हूँ कि समझ पा रहे होंगे मैं कि कहाँ की बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो फोर्टी यहाँ पे स्टूडेंट, यहाँ पे फोर्टी वैकेंसीज़ हैं और उन्हीं के लिए यहाँ पे एग्ज़ाम होगा। अब एग्ज़ाम में मान लेते हैं कि ये तीन सौ स्टूडेंट नहीं आते तो दो हज़ार, ठीक है, चालीस स्टूडेंट्स मतलब चालीस वैकेंसीज हैं और दो हज़ार स्टूडेंट्स। तो अब यहाँ पे आप समझ सकते हो कि कंपटीशन कितना है। अब वो वेरी करेगा कि भाई डिफरेंट हर जगहों का अलग अलग होगा, ठीक है। लेकिन ऑन एन एवरेज मैंने आपको बता दिया कि इतना टोटल नंबर ऑफ कंपटीशन रहेगा। टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स आपको क्या ही लेना देना, वो तो डिपेंड करता है कि वहाँ पे वैकेंसीज़ कहाँ पे हैं। तो ये मैंने आपको बता दिया एक यूनिट का, बाकी आप देख सकते हो। तो अब बात ये कर लेते हैं कि आपका एग्ज़ाम कब तक हो सकता है, और ऑलमोस्ट ये कंफर्म ही मान लो। वैसे तो आप लोगों को कुछ ऐसा आ, कुछ कार्ड वगैरह ऐसा कुछ दिया नहीं गया कि भाई तुमने ये क्वालिफाई कर लिया है। आप जो लोग गए होंगे तो उन आपको पता होगा कि आपके जो कमांडेंट होंगे वहाँ पे, उन्होंने आपको यही बोला होगा कि भाई सी I S F के ऑफिशियल वेबसाइट पे चेक करते रहना और तुम्हारा वहाँ पे एडमिट कार्ड वगैरह रिटर्न का आ जाएगा। तो अब ये मान के चलो कि अराउंड आपका फिफ्टींथ जो अनुमान लगा है, फिफ्टींथ से लेकर थर्टीथ दिसंबर के बीच में आपका पेपर होने के बहुत ज़्यादा चांसेस है, यानी कि लास्ट वीक ऑफ दिसंबर, आखिरी सप्ताह जो है दिसंबर का, वहाँ पे आपका एग्ज़ाम होने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस है। यानी कि पास, यानी कि अगर मैं बात करूँ तकरीबन आपके पास अभी से अगर मैं कैलकुलेट करूँ तो तीन महीने का समय है। अब इसके लिए तैयारी कैसे करें, तो दो इसके पास ऑप्शन, दो ऑप्शंस हैं, या तो आप पहले से प्रिपेयर्ड हो चीज़ों के लिए, या तो नहीं हो, यानी कि आपने रीजनिंग मैथ्स, देखो इसका एस एस सी जी डी की तरह मैं आपको बता दूँ, एस एस सी जी डी की तरह पैटर्न पूरा रहने वाला है। तो इसी वजह से उस अगर आपको रेफरेंस लेना है भाई कि कैसा क्या, वैसे तो मैंने प्रीवियस ईयर पेपर एक करवाया था, बाकी अगर आप लोग बोलोगे तो मैं और यहाँ पे क्वेश्चन जो प्रीवियस ईयर वाले हैं वो लाने की कोशिश करूँगा और आपको गाइड करने की कोशिश करूँगा। लेकिन अभी के लिए आपको ये बोल सकता हूँ कि अगर आपकी चीज़ें प्रिपेयर्ड नहीं हैं तो आपके लिए आज़ाद बैच चल रहा है, जो एस एस सी जी डी वगैरह इन सब एग्जाम से, एस एस सी जी डी हो गया, C S F H C M की जो वैकेंसी निकली है उसके लिए, तो वो आपके लिए सफिशिएंट रहेगा, डेफिनेटली सफिशिएंट रहेगा। और उसका जब तक आपका एग्ज़ाम होगा तब तक ख़त्म होकर रिवीजन भी हो चुका होगा और अभी जैसे स्टार्ट हुआ है आपका बैच, तो उसमें एनरोल कर सकते हो। परमार अकेडमी ऐप में वो बैच चल रहा है और जो लोग भी एनरोल करना है मैं बता देता हूँ, आज़ाद ट्वेंटी टू ये कूपन कोड यूज़ कर लेना। लेकिन मान लेते हैं कि आप बैच में एनरोल नहीं कर सकते हैं किसी कारणवश, तो भी आप तैयारी कर सकते हैं, कोई इसमें दिक्कत नहीं, सेल्फ स्टडी से भी एग्ज़ाम क्रैक हो सकता है। कैसे क्रैक हो सकता है आप ध्यान से सुनिएगा। जैसे मैंने बोला एसएससी जीडी वाला ही पैटर्न रहेगा, तो उसके प्रीवियस ईयर पेपर उठाओ तुम, उसको सॉल्व करने की कोशिश करो, अपने आकलन करने की कोशिश करो कि अभी कहाँ स्टैंड करते हो, कहाँ पहुँचना है। बाकी अगर उसके रिगार्डिंग अगर आप लोग बोलोगे तो क्या प्रिडिक्टेड कट ऑफ ये सारी चीज़ें रहेंगी, उस पर भी मैं वीडियो बना दूंगा। लेकिन आप कोशिश करो, देखो, आप खुद को एनालाइज करो कि अभी कहाँ पे स्टैंड करते हो, कहाँ पे और काम करने की ज़रूरत है। बेसिक जो बुक्स होती हैं, रेफरेंस बुक्स, ऐसा नहीं कि कोई एक ऐसी बुक चमचमाती हुई आएगी और वो आपको सिलेक्शन करवा के चली जाएगी। सारी बुक्स ऑलमोस्ट सेम ही होती हैं जिनका नाम आपने सुना होता है, चाहे मैथ्स के लिए आर एस अग्रवाल हो। बाकी मैं बुक्स पे भी अलग से वीडियो बना दूंगा क्या आप रेफर कर सकते हो। लेकिन ऑलमोस्ट यूजुअली यही होता है कि जो आपके पास बुक है ना स्टडी टेबल में, वही सफिशिएंट होती है, तो आप उसी से प्रैक्टिस करेंगे तो आराम से निकल जाएगा एग्ज़ाम। क्योंकि फिजिकल और मैंने पूरा बताया बहुत स्टूडेंट्स छट चुके हैं, ठीक है, तो इसी वजह से अब बहुत ज़्यादा कंपटीशन नहीं रहेगा और ये बहुत आराम की नौकरी है। वैसे तो मैंने जॉब प्रोफाइल पे भी कभी वीडियो नहीं बनाया, अगर इस पर भी अगर आप लोग बोलोगे तो मैं बना दूंगा, लेकिन बस इतना बता सकता हूँ एस एस सी जी डी के थ्रू जिसमें लगोगे तुम ग्राउंड ड्यूटी और फायरमैन। फायरमैन अगर तुम्हें आराम की नौकरी चाहिए ना, आराम से लेटने वाली कि ये बस ज़्यादा बुल्ला बकैती नहीं चाहिए लाइफ में, ज़्यादा इधर उधर घूमना वो ना पड़े, फायरमैन बेस्ट है फिर आपके लिए, है ना, कि आराम से बस लेटे रहना है और एक्स्ट्रा टाइम हो, ठीक है, बतियाने के लिए, जिससे भी बतियाना हो, ठीक है। और अगर बाकी एग्ज़ाम्स की प्रिपरेशन करनी है तो ये आपके लिए बेस्ट है। बाकी जैसे मैंने बताया अगर आपको प्रिपरेशन करनी है तो परमार अकेडमी बैच चल रहा है, आज़ाद 22 कूपन कोड आप यूज़ करोगे तो वहाँ से आप बैच में एनरोल कर सकते हो। पांचों सब्जेक्ट्स आपके कवर हो जाएंगे, रीजनिंग, मैथ्स, जीके, इंग्लिश, हिंदी, सारा कुछ, ठीक। और अगर मैं बात करूँ सेल्फ स्टडी से तो उससे भी आप कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, उससे भी क्रैकेबल है ये एग्ज़ाम, ठीक है। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आपको कुछ हेल्प मिली होगी, कुछ डेफिनेट हेल्प मिली होगी। और अगर कुछ डाउट है आपका तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो, मैं उसको रिजॉल्व करने की कोशिश करूँगा, उसको सॉल्व करने की। बाकी वीडियो अगर पसंद आई तो इसको लाइक करके शेयर कर दीजिएगा अगर आपके साथ कोई और एस्पिरेंट है जिसने कि cisf fireman का फिजिकल दिया है और निकाला है। और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लीजिए, बिकॉज आपको गाइडेंस यहाँ पे फर्दर मिलता रहेगा आपको। धन्यवाद।